हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टो माई चैनल बी ट्रेंडी एंड हेल्दी आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही अमेजिंग डेली की सबसे फेमस मार्केट सरोजी नगर मार्केट का विंटर कलेक्शन लेके आई हूँ और सीरियसली जब मैंने ये परचेज किया और मैंने आके अपनी फ्रेंड्स को दिखाया और मुझे इतना अच्छा स्टफ मिला है वहां से इस बार और मैं बहुत कुश हूँ और मैंने लास्ट टाइम भी परचेजिंग की थी एंड आफ सीजन में और इस बार भी मैंने एंड आफ सीजन में परचेजिंग की है मैं वहां से हाइनेक स्टेज करके लेके आई ही हूँ मैंने एक बटनवला स्टेज की एए एथनेक वियर्स के लिए और मैंने वहां से दो कोट परचेज के हैं और थ्री वेस्टर ईइरिंग्स परचेज की हैं जो की बहुत जादा सुन्दर है So, end of season sale में क्यों बोल रही हूँ, अगर आप Feb के end में वहाँ पे जाते हैं, पर्चेजिंग करने के लिए, और अगर आप January या December में जाते हैं, तो कोई चीज आपको कोई स्वेटर वहाँ से 200 का मिलता है, तो end of season sale में वही स्वेटर आपको वहाँ से 100 उपीस का मिल जाएगा, बिना time waste के start करते हैं, लेकिन आप मेरे चैनल पे new हो, तो जल्दी से चैनल को subscribe करना, बेल आइकन प्रेस करना, ताकि आपको notification मिल सके, और अगर आप कोई वीडियो अच्छी लगे तो end में like और share जरूर करना, तो first sweater है, ये green color का बहुत ही सुन्दर high neck और turtle neck sweater, और इसकी quality बह बहुत अमेजिंग है, बिल्कुल full sleeves, मुझे sleeve भी छोटी नहीं है, कई बार ऐसा होता है कि हम वहां से लेके आते हैं, और उनकी sleeves छोटी रह जाती है, बहुत ही अमेजिंग अगर आपको midi fitting आती है, तो आपको वहां से स्विटर अराम से फिट आ जाएगा, देखने के वो शॉपपले ने हमें सबसे पहले 450 प्राइस बोला क्योंकि ये फ्रेश स्विटर है, वहां पे आपको जो बाहर मिल रहे होते हैं 50-80 रूपीज में वो फ्रेश नहीं होने के चांसे हो सकते हैं, बट ये बिल्कुल फ्रेश स्विटर था, तो इसने फ्रेश स्विटर था मेरी हाइट 5-3 है, अगर आप मेरी हाइट थोड़ सी बढ़ी है, तो भी ये लेंथ आपको बहुत अराम से आजाएगी, अब नेक्स्ट है, ये पीच कलर का सेम हाइनेक स्विटर और बहुत ही जादा सुन्दर, तो ये मैंने अपने डल होजी मेरा जो मैंने ट्रिप की वी और हर एक स्विटर के बाद आपको इसका ट्राइओन भी मिल जाएगा, तो आप देख सकते हो कि पहने के बाद ये कैसा लग रहा है, तो अगर आपने सरोजनी मार्केट विजिट नहीं किया अभी तार तो एक बार यहाँ पे जरूर विजिट करे और ये स्विटर भी मैंन पादा सुंदर लग रहा था, ये बी 200 का अगर तो नेक्स स्विटर है ये नेवी ब्ल्यू कलर का बहुती सुंदर ये भी पहनने के बाद बहुत प्यारा लग रहा था और ये सिर्फ और सिफ 80 रुपीज का है और बहुत अमेजिंग लग रहा था पहनने के बाद मैंने से लाइट ब्ल्यू जीन्स के साथ और मैंने हील्स के साथ पहना तो बहुत ही अच्छी लुग दे रहा था और देखने में ये बहुत सिंपल लगता है स्वेटर बट बहुत अच्छा लगा था और ये सिफ मुझे 80 रुपीज में मिला, सो सीरियसली मुझे ये स्वेटर का क् लगानी था कि 80 रुपीज में मिल जाएगा पर जो आपको बाहर सरोजनी में वो हैंगर में टांके खड़े होते हैं भया उनके पास अगर धूंडोगे तो आपको काफी अच्छा स्टफ मिल जाता है तो थोड़ा सा सर्च करना पड़ता है जब अगर अगर आप फर्स उसके बाद ये फोर्थ स्वेटर है ये बटन वाला ब्लैक पॉलका डोट्स में बहुत ही सुन्दर और ये मैं एथनिक वियर कुर्टीज वगरा के उपर पहने के लिए लेके आई हूं और ये भी पहने के बाद बहुत प्यारा लग रहा था तो इसका कलर भी ब्लैक है और ये हर एक के साथ चल भी जाएगा और ये भी मैंने जो बाहर लगा के बैठे होते हैं भाईया उनसे ही लिए 80 रूपीज का बहुत गरम है क्वालिटीज की बहुत अच्छी है और इसके स्लीव भी बहुत प्यारी है आगे से थोड़े से प्लेन दी हुई है और बटन्स मिल जाएंगे आपको यहां पे ब्लाक कलर के सो आप देख सकते हो बहुत प्यारा लग रहा है पहनने के बाद और एक स्वेटर ये है जो मैंने वीर कर रख है ये भी हाइनेक में है और इसकी स्लीव कुछ इस तरह की है और ये चूड़े की वज़े से थोड़ी चोटी लग रह है और इसमें आपको डिफरेंट कलर्स मिल जाएंगे तो पहनने के बाद ये स्वेटर बहुत जादा सुन्दर लग रहा है और ये भी मुझे टू हंड़े रुपीज में मिला था मैंने सेम शॉप से खरीदा था हमने वहां से सेवन सिक स्वेटर खरीदे थे और टू तो उन्होंने भी कुछ इस तरह की ही परचेजिंग की थी तो वहां पर बहुत अमेजिंग स्टाफ है और अब ये ट्राइ आउन में देखेंगे ये पहनने के बाद कैसा लिए तो अब नेक्स्ट इयरिंग्स देख लेते हैं मैं वहां से इयरिंग्स क्या लेकिया ही हूँ उसके बाद हम देखेंगे मैंने वहां से कौन से कोट परचेज किया है एक मैंने लॉंग कोट परचेज किया और एक शॉट और वो कोट जो मैंने परचेज किया है वो मस्ट बाई है आप उसको जरूर देखना एंग तक देखना और ये जो मैंने आपको स्वेटर्स दिखा आपको बहुत सारे एरिंग्स वाले मिल जाएंगे तो मुझे इस बार वहां पे जो एथनिक एरिंग्स से वो थोड़ से कॉस्ली मिल रहे थे तो मैं लेके नहीं आए बट मैंने तीन वेस्टर एरिंग्स परचेस किया है, एक मैंने ये सिलवर कलर का राउन में जो बालीयां आती है ये मैंने मेरे पास इस size में नहीं थी तो मैंने ये size में purchase किये ये भी मुझे वाँ से 30 रुपीज की मिली है सो मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ एक बार सो ये भी पहनने के बाद बहुत अच्छी लग रही थी और उसके बाद जो मैंने third earrings purchase किये हैं ये purchase किये हैं pearl वाले बहुती amazing ये आजकल बहुत ज़्यादा trend में है मैंने big boss में पहने होए देखा था ये काफी logo को और ये earrings बहुत ज़्यादा trend में है और ये भी मुझे से वहाँ से 30 रुपीज में मिले सो जब मैंने इसका online rate देखा था तो ये बहुती costly मिल रहे थे बट वहाँ पे आपको काफी सारे ऐसे भाया मिल जाएंगे जोने earrings लगा रखे हैं और 30-30 रुपीज में दे रहे हैं ये भी पहने के बाद बहुत ज़्यादा amazing लग रहे थे नेक्स्ट मैंने वहाँ से लिया था ये coat जो की jeans और suits दोनों पे ही बहुत प्यारा लगेगा और ये collar वाला है और इसके उपर से ही बटन स्टार्ट हो जाते हैं बहुत प्यारा कलर है ये black और white का combination है यहाँ पे front में इसके दोनों side पे ऐसे pocket दी हुई है और पेहने के बाद ये बहुत जादा सुन्दर लग रहा था so मैंने इसे jeans के साथ भी wear करकी देखा था और suits के साथ भी so दोनों के साथ ये coat बहुत जादा सुन्दर लग रहा था और ये मुझे आगर आप price सुनोगे इसका तो आप हैरान रह जाओगे कि इतना अच्छा coat इतना सस्ता कैसे मिल गया so जब उसने मुझे बोला तो उसने मुझे 600 बोला और मुझे लगा निता कि मैं purchase करूँगी so मैंने उसको ऐसी 150 बोल दिया कि भया मैं तो 150 में ही लोगी और वो 150 में पांच मिनिट बार देने के लिए ready हो गया so ये बहुती best deal थी so आप थोड़ा सा वहाँ पे घूमोगे और अगर आप first time जा रहे हो so depend करता है कि आपको कितना bargain कराना आता है so आप उसे बहुती lowest price बोलना so वहाँ पे बहुत अच्छे तरह से bargaining होती है मतलब अगर कोई चीज की चीज का price आपको वहाँ पे 600 का बोल रहे है so वह 150-200 तक में आपको वह चीज अराम से दे देंगे और अगर उस शॉप पे नहीं मिली तो वैसा same stuff आपको किसी और शॉप पे भी मिल जाएगा so आप एक शॉप छोड़के दूसरे से भी purchase कर सकते हो तो थोड़ा bargaining आपको एक बर वाम पे आपको विजट करना पड़ेगा थोड़ा सा घूमना पड़ेगा कि कैसे bargaining होती है so इस तरह के stuff आपको वहाँ पे 150-200 में मिल जाएगे अराम से और last but not the least my favorite जब मैंने ये purchase किया और मैंने आके अपने friends को दिखाया तो वो सब jealous हो गए थे seriously क्योंकि ये coat ही इतना जादा प्यारा है सच में मतलब इतना प्यारा pink color का pink bright color का ये long coat है आप देख सकते हो इसकी length बहुत जादा बढ़ी है मुझे ये knee length तक आ रहा था और यहाँ आपको sides में pocket मिल जाएगी और front में आपको यहाँ पे ऐसे तीन बटन दियों है टिच बटन है जिससे आप बंद कर सकते हो अब भी आप try on में देखना कि ये पहनने के बाद कैसा लग रहा है और मैंने ये अपने डिल होजी ट्रिप में पहना था और पहने के बाद इतना जादा सुन्दर लग रहा था और यही same coat जब मैंने online सर्च किया सो मुझे ये 4000-5000 का पढ़ रहा था और इतना heavy coat है ये quality amazing मतलब 200 दूंड़गी मैं इसको quality में सो बहुत ही प्यारा और अभी आप पहन के देखोगे और अगर आप इसका price सुनोगे तो आप सच में हरान रह जाओगे और आपका अमन करेगा कि मैं कली सरोज नी भाग जाओ सो उसने मुझे ये जो coat का price बोला था वो 600-700 के बीच में बोला सो मैंने उसे जस ऐसी बोला कि मैं 250 में लूँगी सो उसने 250 में तो नहीं माना बट उसने ये coat मुझे 300 में दे दिया और ये coat 300 में मिलना मतलब एक लड़की के लिए मतलब इतना प्यारा coat मुझे 300 रुपीज में मिल गया बस और आगर आप फ्री हो और आप डेली में रहते हो तो आप को अभी भी वहाँ पे विंटर स्टफ मिल जाएगा और आप जरूर विजिट करना वहाँ पे आप टॉप्स भी आ गई है और वो भी आपको 150 रुपीज में बहुत ही अराम से मिल जाएगी यह नाइट सूट्स का कलेक्शन बहुत अच्छा आया हुए अभी वहाँ पे सरोजनी नगर में सो अभी यह पहन के देखेंगे कि पहनने के बाद यह कैसा लग रहा है सो लास्ट में एक सर्प्राइज है मैं इसको भूली गई थी यह मेरा क्यूटीपाई सा बैग और यह बैग मैंने वहाँ से परचेस किया बहुत सुंदर मैंने इसको मैं अपने ट्रिप पे भी वीर किया था मैंने इसको कैरी किया था सो बहुत ही अमेजिंग यह बनी वाला बैग है बिल्कुल सॉफ्ट वाय होता है न उस टफ में है यह और इसमें आपको ऐसे गोल्डन चेन मिल जाएगी सो आप भी इसको परचेस कर सकते हो बच्चे भी इ हुई है और यह चेन यहां से ओपन हो जाती है और आप इसे बैक पैक भी बना सकते हो यहां नीचे आपको एक पिन सा दिया हुए बैक पैक बनाने के लिए सो जब मैंने इसे बैक पैक बनाया तो मुझे यह आया नहीं सो बच्चों को यह बैक पैक बनाने के बाद अराम से पहने के बाद करने के बाद यह बहुत जदा सुन्दर लग रहा था इसमें ऐसे गोल्डन जिब दी हुई है यहां पर और इसमें आराम से आपका एक वालेट फोन और लिप्स्टिक वगएर आप छोटा मोटा अपना मेकप कर सकते हो और यह करने के बाद बहुत जदा थे सो वहां से यह उसने मुझे 275 रुपीज का लगाया सो मुझे बहुत ही क्यूट लगा बहुत प्यारा लगा सो मैं लेके आई थी तो अगर आपको यह कलेक्शन अच्छा लगा तो जल्दी से सरोजनी मार्केट विजट करो और मुझे कमेंड करके बताओ कि आपका में शेयर करो तो बाई गाईज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में